पुष्टि मार्गीय वैष्णव कंठी और ब्रह्म संबंध रूपी संस्कार से जुड़े हुए रहते हैं। ये जो षोडश संस्कार सनातन धर्म में जैसे बताए गए हैं, वैसे ही वैष्णव संप्रदायों में जिस प्रकार से तापः पुंड्र तथा नामा मंत्रो यागश्च पंचमा के जो पंच संस्कार संपन्न वैष्णव माना जाता है तो हमारे यहाँ पंच संस्कारों को दो प्रकार से रखा गया है। पहला नाम निवेदन संस्कार, अष्टाक्षर मंत्रोपदेश, और दूसरा आत्मनिवेदन संस्कार, सगद्य पंचाक्षर मंत्र का उपदेश। मैंने आपसे पहले भी सत्संगों में यह आग्रह किया है कि हम ब्रह्म संबंध को अपने यहाँ का दीक्षा विधान नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? क्योंकि सिद्धांत रहस्य के किसी भी टीकाकार, सिद्धांत रहस्य ग्रंथ के पूर्वाचार्यों में <clears throat> किसी भी टीकाकार ने कभी भी दीक्षा शब्द का प्रयोग सिद्धांत रहस्य के विवेचन में या व्याख्यान में नहीं किया। इसलिए हम भी सगद्य पंचाक्षर मंत्र के दान को, पंचाक्षर के दान को दीक्षा अवश्य बताते हैं, लेकिन संग में बताते हैं कि जैसे यज्ञोपवीत संस्कार में गायत्री मंत्र दिया जाता है, वैसे ही ब्रह्म संबंध की अलौकिक दिव्य प्रक्रिया के अंतर्गत आपको पंचाक्षर मंत्र की दीक्षा दी जाती है। तो अष्टाक्षर और पंचाक्षर दीक्षा इनकी है, लेकिन ये जो पूरा प्रकल्प है कि जिसमें हम ब्रह्म संबंधित होते हैं, ब्रह्म संबंधी जीव बनते हैं, जो हमारा संबंध है वो सर्वेशाम देह जीवयो हो, हम देह और हमारे अंदर के जीवात्मा, इन दोनों का जो भगवान से संबंध जो जोड़ते हैं श्री महाप्रभु जी के अलौकिक सन्निधान और हमारे सांप्रत समय के गुरुद्वार की साक्षी में, तो उस प्रक्रिया को हम दीक्षा नहीं कहेंगे, हम उसको संस्कार कहेंगे। तो हमारा पुष्टि मार्गीय संस्कार, जैसे स्त्रियों को पाणी ग्रहण संस्कार, विवाह के क्रम को पाणी ग्रहण कहते हैं, वैसे ही यज्ञोपवीत संस्कार द्विजों का होता है, ब्राह्मणों का, क्षत्रियों का, प्राचीन काल में वैश्यों का भी यज्ञोपवीत संस्कार होता था। और आज भी जब वो श्रौत स्मार्त कर्म करने बैठते हैं किसी भी प्रकार का, चाहे वो देव कार्य हो या पितृ कार्य हो, तो भी आपने देखा होगा कि वैश्यों को भी पितृ कार्य आदि करने के समय पे प्रासंगिक यज्ञोपवीत तो पहराई ही जाती है। यज्ञोपवीत उनको देकर ही उनसे श्रौत स्मार्त कर्म कराए जाते हैं। उसी प्रकार से हमारे यहाँ भी ये जो पूरा संस्कार क्रम है, ब्रह्म संबंध संस्कार, इसमें गद्य मंत्र जो है वो पंचाक्षर का ही महाभाष्य है और पूरे व्याख्यान सहित मतलब सार्थ सगद्य पंचाक्षर मंत्र जब प्राप्त होता है तब उसको हमारे यहाँ वैष्णवी दीक्षा मानी जाती है, मंत्र प्राप्ति को। लेकिन ब्रह्म संबंध रूपी अलौकिक प्रक्रिया जो गुरु के साक्षी में अलौकिक महाप्रभु जी के सन्निधान में पूर्ण पुरुषोत्तम पुष्टि पुरुषोत्तम परात्पर परब्रह्म भगवान श्री कृष्ण के यूं समझो कि सन्मुख खड़ा करके एकादश इंद्रियों की शुद्धि कराने के लिए उनको व्रत करवा के श्री यमुना जी को प्रसन्न करके जिस प्रकार से जीव को बुला के अपरस करा के चरणामृत देकर तिलक धारण करवा के या प्रसादी कुमकुम की टीकी लगा के और जिस प्रकार से उनको बुलाया जाता है अपरस में और उनको अस्पृश्य, अपरस का अपभ्रंश जो है, अपरस जिसका उसको कहते हैं अस्पृश्य अवस्था में जब वो किन्हीं और को न स्पर्श करे, ऐसी स्थिति में उसको हाथ में तुलसी जी प्रदान करके, तुलसी जी वापस क्या है, ये स्वयं भगवत संबंध कारिणी है। तुलसी जी की कंठी नित्य पहनना, तुलसी जी से लेकर नित्य अष्टाक्षर सगद्य सहित पंचाक्षर मंत्र पूर्वक राजभोग धरते समय अथवा जिनकी जो परंपरा हो श्रृंगार ग्वाल में जब भी अपने ठाकुर जी में तुलसी समर्पणा, ये सब हमारा निवेदनम तो स्मर्तव्यम सर्वथा तादृशेर्जनी ही। तो उनमें सबसे जो तादृशी हैं वो साक्षात कचित तुलसी कल्याणी गोविंद चरण प्रिय। तो ये गोविंद चरण प्रिया हैं, ये स्वयं स्वामिनी रूप हैं और ये कृष्ण सखी हैं। इस कारण से अपरम आवश्यक होता है कि श्री तुलसी जी भी ब्रह्म संबंध में कारक बने। तो आप देखो कि साक्षात श्री महाप्रभु जी आप कृष्णो ही साक्षिकम, ठाकुर जी स्वयं श्री गोवर्धन धर साक्षात श्री यमुना जी की तरफ से उनका प्रतिनिधित्व करते, श्री तुलसी जी भगवत प्रिया होने के कारण और आपके सांप्रत समय के गुरु, इतने लोग आपके ब्रह्म संबंध में कारण होते हैं, जिनमें सर्वोपरि कारणभूत जो अगर कोई हैं तो वो साक्षात श्रीमद आचार्य चरण हैं। आचार्य चरण मध्यपाती न हो हमारे और ठाकुर जी के बीच में तो ब्रह्म संबंध संभव नहीं है, क्योंकि ब्रह्म संबंध कराने के लिए यज्ञ भोक्ता और यज्ञकर्ता दोनों आप होने आवश्यक हैं। अग्निमीड़े पुरोहितम यज्ञस्य देव मृत्युजम, तो होतारम रत्न धातुम इत्यादि मंत्रों से हम देख सकते हैं कि अग्निमीड़े पुरोहितम और यज्ञस्य देव मृत्युजम, आप पुरोहित भी हैं, ऋत्विज भी हैं, यजमान भी हैं, आप अग्नि स्वयं हैं। तो सबसे पहले प्रार्थना उपनिषद ने किससे की है? वेदों ने अग्ने नय सुपताराये यस्मान विश्वानि देव वयुनानि विद्वान युयोध्यस्म जुहुराण मेनो भूष्टान्ते नम उक्तिम विधेम। मुझे जहाँ तक स्मरण हो रहा है, ईशावास्योपनिषद का ये अंतिम मंत्र है। ये ये मतलब ईशावास्योपनिषद का ये मंत्र है। इसमें ईशावास्यमिदम गुम सर्वम, ईशावास्यमिदगम सर्वम यत् किंचित जगत्याम जगत तेन त्यक्तेन भुंजी था माँ गृधक कस्य स्विद्धनम। तो ये पूरे ईशावास्यमिदम सर्वम मतलब पुरुष एवेदगम सर्वम यद भूतम यच्च भव्यम उतामृतत्वस्येषा न यदन्येना तिरोहति। एतावानस्य महिमा जो है, ये उस भगवान को अपना जो भी कुछ है, वो इस इदमकार में अहंकार का जो समर्पण है, वो ब्रह्म संबंध है। भगवान जो ईशावास्य हैं, जिस ईश्वर का वास इस पूरे विश्व में है, ये पूरा जो यूँ समझो कि विष्णु और भगवती माया योगी नाम अपनी मोहिनी, जिस माया ने योगी जनों के चित्त को भी मोहित कर रखा है, ऐसी जो भगवान की भगवती विष्णु और भगवती माया योगी नाम अपनी मोहिनी है, उसके अंदर जो आसक्त पड़ा जीव है माया के प्रभाव में, उसके इस माया रूपी समस्त बंधनों को निरस्त करके, उसकी पंच परवा अविद्या को दूर करके, उसका देहाध्यास, प्राणाध्यास, इंद्रियाध्यास, अंतःकरणाध्यास और स्वरूप विस्मृति, ये पाँच प्रकार की अविद्याओं को निवृत्त करके उस जीव का जब देह के साथ उसकी देह देह के साथ उसकी आत्मा, आगार सब कुछ लेकर, और जब गोपी जनों की तरह जैसे तन्मनस्का तदालापा तद विचेष्टा तदात्मिका तदगुणानेव गायन्त्यो नात्मागाराणी सस्मरु, तो जिस प्रकार से सब कुछ जैसे उन्होंने ठाकुर जी को दिया, उस प्रकार से अपन भी संत्यज्य सर्व विषयांस्तव पादमूलम प्राप्ता वयम की भावना से कि प्रभु जो कुछ मैं और मेरे में आता है वो मैं और मेरा, मैं सब कुछ आपको समर्पित करता हूं और मैं आपका हूं और आप मेरे हो। ये प्रकार का जो श्री तुलसी जी, श्री महाप्रभु जी, ठाकुर जी, गुरुदेव श्री यमुना जी के साक्षी में जो कन्फेशन है, वो कन्फेशन से युक्त जो उसको रिमेम्बरेंस दी जा रही है कि तू कौन है जीव, तू अपने आप को पहचान, तू दैवी जीव है, तू प्रभु का जीव है, तू प्रभु की लीला सृष्टि का एक अंग रहा है, तू उनकी लीला सृष्टि में वापस आ जा उनके लिए सेवा कर, तेरे को तनु नवत्व प्राप्त हो, सेवोपयोगी देह सिद्ध हो, तेरा ठाकुर जी में पुष्टि मार्गीय फलाधिकार प्राप्त हो, पुष्टि मार्गीय पुरुषोत्तम के सेवा का तू अधिकारी और पात्र बने, इनका जो पूरा अनुष्ठान है यह ब्रह्म संबंध की अपनी प्रक्रिया है। इस ब्रह्म संबंध रूपी व्यवस्था के साथ सविस्तार जो ग्रंथ जुड़ा हुआ है पूरे षोडश ग्रंथों में, वो ये सिद्धांत रहस्य जुड़ा हुआ है। देखो, सिद्धांत तो कोई भी बता देगा, लेकिन सिद्धांत का जो रहस्य है वो तो श्रीमद आचार्य चरण सिवाय कभी प्रकट नहीं हो पाएगा। ये सिद्धांत ऐसा नहीं है केवल पुष्टि मार्ग का ही सिद्धांत है, ये श्रीमद् भागवत का भी सिद्धांत है। इष्टम दत्तम हुतम जप्तम व्रतम यच्चात्मन प्रियम दारान सुतान ग्रहान प्राणान यत परस्मै निवेदनम। तो ये जो निवेदन का सिद्धांत है ये गीता जी में भी है। यत करोषि यदश्नासि यत जुहोसि ददासि यत यत तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पणम। तुम सब कुछ मुझे अर्पण करो। ये तो सर्वाणि कर्माणि मयि संन्यस्य मत्परा अनन्येनैव योगेन माम ध्यायन्त उपासते तेषामहं समुद्धर्ता मृत्यु संसार सागरात् भवामी न चिरात् पार्थम मय्यावेशित चेतसाम। तो जो भगवान में आविष्ट चित्त होकर अपना जो भी कुछ है वो अपने प्रभु को समर्पण करने आते हैं, तो भगवान भागवत जी में भी पूछते हैं, ये दारगार पुत्राप्तान प्राणान वित्तमिमं परम हित्वा माम शरणम याता कथम तान त्यक्तुम उत्सहे। क्या मैं उन लोगों को छोड़ सकता हूं जो अपना घर, पुत्र, परिवार, स्त्री, धन, परिजन सबको छोड़ के मेरी शरीर शरण में आए हैं, या ये सब कुछ मेरे चरणारविंद में छोड़ने जो आए हैं, क्या मैं उनको छोड़ सकता हूं? अर्थात मैं उनको कभी नहीं छोड़ सकता हूं। अहम भक्त पराधीना अस्वतंत्र इव द्विज साधुर्भिर्ग्रस्त हृदय भक्तिर भक्त जन प्रिय। तो ये जो भगवान के सब वचन हैं, ये हम बारंबार श्रीमद् भागवत जी में देख सकते हैं कि भागवत और गीता ये समर्पण के सिद्धांत को लेके बने हुए शास्त्र हैं। ये जीव से बार बार भगवान भी मयि एव मन आधत्स्व मयि बुद्धिम निवेशय मच्चित्ता मद्गत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयन्तश्च माम नित्यम तुष्यन्ति च रमं रमन्ति च। और उसके आगे भगवान क्या कहते हैं, तेषाम एवानुकंपार्थम अहम ज्ञानजम तमा नाशयाम आत्मभावस्तो ज्ञान दीपेन भास्वता इत्यादि वचनों से भी हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से भगवान बार बार एक जीव से, चाहे वो अर्जुन हो चाहे वो उद्धव हो, एवं धर्मैर्मनुष्याणाम उद्धव आत्मनिवेदिनाम मयि संजायते भक्ति कुन्युर्तस्या विशिष्यते उद्धव, तुम आके मुझे आत्मनिवेदन करो। और जब कोई व्यक्ति धर्म पूर्वक आके मुझे आत्मनिवेदन करता है तो उसको मेरी भक्ति प्राप्त होती है, और जिसको मेरी भक्ति प्राप्त हो जाती है उसको फिर क्या प्राप्त करना रह जाता है? जन्मांतर सहस्त्रेषु तपो ज्ञान समाधिना नराणाम क्षीण पापानाम कृष्ण भक्ति प्रजायते। तो जब मनुष्यों के सहस्त्रों जन्म में जो तप, ध्यान, योग आदि पंच परवा विद्याओं के द्वारा वो साधना करके जो अपने समस्त पापों को और अपने समस्त दोषापराधों के किलविश को क्षीण कर लेता है, तब जाके उसको किसी जन्म में कृष्ण भक्ति प्रजायते, उसको कृष्ण भक्ति प्राप्त होती है। और महाप्रभु जी तो स्पष्ट आज्ञा करते हैं, सात्विका भगवत भक्ता ये मुक्त्यावधिकारिणा भवांत संभवा ये शाम तेषाम अर्थे निरूपिता। मैंने ये सब किसके लिए लिखा है? सात्विक लोगों के लिए लिखा है, भगवत भक्तों के लिए लिखा है, मुक्ति के जो अधिकारी हैं उनके लिए लिखा है। और भवांत संभवा ये शाम, जिनका संसार अब नष्ट होने वाला है, जो संसार को छोड़ के अब प्रभु के पास आने वाले हैं, मैंने ऐसों के लिए ग्रंथ बनाए हैं। तो जो महाप्रभु जी के हैं, जो महाप्रभु जी के दैवी जीव हैं, भक्त हैं, यथाग्ने क्षुद्रा विस्फुलिंगा विचरंती, विचरण के समय से जिनका निर्धारण हो गया है कि ये तो पुष्टि के जीव हैं, ये सात्विक जीव हैं, ये दैवी जीव हैं, ऐसे लोग जो हैं वो जब भगवान को अपना सर्वस्व समर्पण करने, ब्रह्म संबंधी होने, आत्मनिवेदन लेने आते हैं, तो पुष्टि मार्ग लक्षणानी में हरिराय जी आज्ञा करते हैं कि यत्रांगीकरणे नैव योग्यतादि विचारणम अविलंब प्रभुकृता पुष्टि मार्ग कथ्यते। जहां जीव की योग्यता का विचार किए बिना, बिना विलंब किए प्रभु तुरंत जहां जीव का अंगीकार करते हैं, उस संप्रदाय को, उस मार्ग को, उस दिव्य पंथ को ही पुष्टि मार्ग कहते हैं। ये जो पथ है ये क्या है? महाजनो येन गतस्य पंथा यद यदाचरति श्रेष्ठ तत्तदेवेतरो जना स यत् प्रमाणम कुरुते लोकस तदनुवर्तते। आपके बड़ों ने, आपके पूर्वजों ने भी सब प्रमाण पूर्वक इन सब शास्त्रों के रहस्यों को जान के, इन सिद्धांत रहस्यों को जान के, हर पीढ़ी पे, हर सदस्य के आने पर, हर परिवार के सदस्य के बढ़ने पर उसको आग्रह किया, जाओ ब्रह्म संबंधी होके आओ, तुम्हारा ब्रह्म संबंध बाकी है, जाओ ब्रह्म संबंध लेकर आओ। तो वो कोई ऐसा जिहादी औरंगजेब का आग्रह नहीं था, ये जान के आग्रह था कि हम सब एक मत, एक धर्म, एक संप्रदाय, एक सी साधना और उपासना प्रणालिका के लोग भेले होंगे तो हम शांति से भगवत भजन कर पाएंगे। और क्योंकि ये जीव हमारे यहाँ साथ जुड़ा है, हमारा इससे लौकिक वैदिक जुड़ा हुआ है, तो जैसे हमने हमारे लौकिक वैदिक का भी भगवान में नियोजन किया है, क्यों ना हम इस जीव का भी लौकिक वैदिक भगवान के साथ जोड़ के इसका जीवन भी अलौकिक पारलौकिक बनाने का प्रयास करें। तो मैं पुनश्च एक बार ये बात कहना चाहूंगा कि जिन लोगों का कंठी लेना बाकी हो, जिन लोगों का ब्रह्म संबंध होना, ब्रह्म संबंधी होना बाकी हो, देखो ब्रह्म संबंध तो कोई लेन देन की वस्तु नहीं है, लेकिन जिनका ब्रह्म संबंध करना बाकी हो, ब्रह्म संबंधी होना बाकी हो, उनके आसपास जो भी वल्लभ कुल बालक विराज रहे हों, आप तुरंत उनको विनती करें, आग्रह करें और कम से कम इस पवित्रा ग्यारस पे व्रत करके पवित्रा द्वादशी जो आत्मनिवेदन स्मरण जयंती दिवस हम सभी का आता है, यह आत्मनिवेदन स्मरण जयंती दिवस है कि जब दामोदर दास हरसानी जी का और कृष्णदास मेघन जी का साथ में ब्रह्म संबंध जब श्री महाप्रभु जी ने यमुना जी में ठाड़े ठाड़े ही जब आपने कराया, आपको बहुत आश्चर्य होगा जान के कि श्रावण।